हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल GK track पर। दोस्तों आज इस वीडियो में हम करंट का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक पुरस्कार एवं सम्मान 2024 देखने वाले हैं। इससे रिलेटेड टॉप 50 एमसीक्यूज आज के वीडियो में देखेंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके अपकमिंग एग्जाम्स के लिए, तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, एबेल पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया है? तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा डी, मिशेल टेलाग्रैंड, जो फ्रांस से हैं, इनको एबेल पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है। देखिए एबेल पुरस्कार को गणित का नोबेल पुरस्कार भी कहा जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आपको ये याद रखना है क्योंकि कई बार सिर्फ इतना पूछ लिया जाता है कि गणित का नोबेल पुरस्कार कौन सा है, तो आपको याद रखना है एबेल पुरस्कार। ये किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो गणित या मैथ्स के क्षेत्र में दिया जाता है। इसकी स्थापना 2002 में हुई थी। प्रदान कौन करता है इसे? तो Norwegian Academy of Science and Letters and French National Centre for Scientific Research, इसके द्वारा एबल पुरस्कार दिया जाता है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है एबल पुरस्कार, आपको याद रखना है। नेक्स्ट देखिए, अट्ठानवे ज्ञानपीठ पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये भी करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा सी, उपयुक्त दोनों, मतलब कि गुलजार और जगत गुरु राम भद्राचार्य, इन दोनों को संयुक्त रूप से अट्ठावनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया है। देखिए जो ज्ञानपीठ पुरस्कार है उसकी स्थापना कब हुई है? तो 1961 में उसकी स्थापना हुई है। इसे प्रदान कौन करता है? तो भारतीय ज्ञानपीठ न्यास द्वारा भारतीय साहित्य के लिए दिया जाने वाला ये सर्वोच्च पुरस्कार है। इसके लिए योग्यता क्या है? तो भारत का कोई भी नागरिक जो आठवीं अनुसूची में बताई गई 22 भाषाओं में से किसी भाषा में लिखता हो, इस पुरस्कार के योग्य होता है। और ये पुरस्कार में क्या-क्या मिलता है? तो 11 लाख रुपए की धनराशि, प्रशस्ति पत्र और वाग्देवी की कांस्य प्रतिमा इसमें दी जाती है। तो ये पूरा फैक्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है क्योंकि ज्ञानपीठ के बारे में बहुत सारे क्वेश्चन एग्जाम में बनते हैं। 2024 में किस मलयालम कवि को 33वें सरस्वती सम्मान 2023 के लिए चुना गया है? तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा बी, प्रभा वर्मा को सरस्वती सम्मान से सम्मानित किया गया है। देखिए सरस्वती सम्मान साहित्य के क्षेत्र में दिया जाने वाला वार्षिक पुरस्कार है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ इक्यानवे में के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा की गई थी। ये भारतीय संविधान की अनुसूची 8 में सूचीबद्ध भारत की 22 भाषाओं में से उत्कृष्ट गद्य या पद्य साहित्यिक कार्यों के लिए दिया जाता है। इस पुरस्कार में क्या-क्या मिलता है? तो 15 लाख रुपए का नगद पुरस्कार, एक प्रशस्ति पत्र और एक पट्टिका प्रदान की जाती है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है सरस्वती सम्मान, यहाँ से भी बहुत सारे क्वेश्चन एग्जाम में बनते हैं, आपको ये याद रखना है।
इकहत्तरवां मिस वर्ल्ड 2024 का खिताब किसने जीता है? तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ए, क्रिस्टीना पिजकोवा, जो चेक गणराज्य से हैं। इन्होंने 71 मिस वर्ल्ड 2024 का खिताब जीत लिया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मिस वर्ल्ड बहुत पूछा जाता है। इसका आयोजन कहाँ पर किया गया था? तो मुंबई में इसका आयोजन किया गया है। देखिए मुंबई में भी कहाँ, तो Jio world convention centre Mumbai में। और आपको ये भी याद रखना है कि 28 वर्ष के बाद ये भारत में आयोजित हुआ है। ये आखिरी बार 1996 में बेंगलुरु में हुआ था और उसके बाद अब ये कहाँ पर हुआ है? तो अब ये Jio world convention centre Mumbai में हुआ है। क्योंकि इसका आयोजन भारत में हुआ है इसलिए मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है हमारे एग्जाम के लिए, तो आपको इसे बहुत अच्छे से याद रखना है। देखिए उपविजेता कौन रहा, कई बार सिर्फ विजेता ना पूछकर उपविजेता भी पूछ लेता है, तो आपको ये भी याद रखना है। यास्मीना जायटॉन जो मिस लेबनान से हैं, ये उपविजेता रही हैं इसकी, तो आपको ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। Dada Saheb Phalke international film festival award 2024 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसे मिला है? तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, शाहरुख खान को ये दिया गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है किसे मिला है, शाहरुख खान को। देखिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता शाहरुख खान जवान फिल्म के लिए मिला है इसे। इसके बाद सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री रानी मुखर्जी मिसेस चटर्जी बनाम नॉर्वे इस पिक्चर के लिए मिला है। फिर सर्वश्रेष्ठ फिल्म जवान को दिया गया है। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता क्रिटिक्स के लिए विक्की कौशल को सैम बहादुर के लिए अवार्ड मिला है। उसके बाद सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री क्रिटिक्स में करीना कपूर को जाने जान के लिए अवार्ड मिला है। तो ये सभी आपको याद रखने हैं क्योंकि इनमें से कुछ भी पूछ लिया जाता है, तो आपको ये बहुत अच्छे से याद रखना है। भूटान का सर्वोच्च नागरिक सम्मान the order of Druk Gyalpo प्राप्त करने वाले पहले विदेशी प्रमुख कौन बने हैं? तो यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, नरेंद्र मोदी। हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को भूटान का यह सर्वोच्च नागरिक सम्मान दिया गया है। देखिए प्रधानमंत्री मोदी को ये पुरस्कार भारत भूटान संबंधों के विकास में उनके उत्कृष्ट योगदान और भूटानी राष्ट्र और लोगों के लिए उनकी विशिष्ट सेवा के लिए प्रदान किया गया है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको ये याद रखना है। रोमन रोलैंड पुस्तक पुरस्कार 2024 किसने जीता? रोमन रोलैंड पूछा जाता है, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ए, पंकज कुमार चटर्जी के द्वारा ये अवार्ड जीता गया है। देखिए पंकज कुमार चटर्जी ने 2024 का रोमेन रोलैंड पुरस्कार पुस्तक पुरस्कार जीता है। ये पुरस्कार जीन डेनियल बालसेट के उपन्यास स्टालिन काउच के बंगाली अनुवाद के लिए दिया गया है। बंगाली में इस उपन्यास का नाम स्टालिनर दीवान है। ये भी आपको याद रखना है क्योंकि किस पुस्तक के लिए अवार्ड मिला है, कई बार सिर्फ उस पुस्तक का नाम पूछ लिया जाता है, उस उपन्यास का नाम पूछ लिया जाता है, इसलिए आपको याद रखना है।
लक्ष्मी नारायण अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार 2024 में किसे सम्मानित किया गया है? करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ए, प्यारे लाल शर्मा को लक्ष्मी नारायण अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है। देखिए, संगीतकार प्यारे लाल शर्मा को कला में उनके योगदान के लिए लक्ष्मी नारायण अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। लक्ष्मी नारायण अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार, जिसका नाम वायलिन वादक लक्ष्मी नारायण के नाम पर रखा गया है, उन व्यक्तियों को प्रदान किया जाता है जिन्होंने संगीत की दुनिया में महत्वपूर्ण योगदान दिया हो। तो इस बार किसे मिला है? प्यारेलाल शर्मा जी को ये अवार्ड दिया गया है। अपशिष्ट जल प्रबंधन के लिए जल योद्धा पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी। करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा सी, नोएडा प्राधिकरण को जल योद्धा पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है। देखिए, जल शक्ति मंत्रालय ने साल 23-24 के विश्व जल पुरस्कार में जल संरक्षण के लिए नोएडा को सम्मानित किया। ये सम्मान सीवेज उपचार और पानी के पुनः उपयोग में नोएडा की उपलब्धियों को देखते हुए किया गया है। केंद्रीय जल शक्ति मंत्री जो हैं गजेंद्र सिंह शेखावत, उन्होंने ये पुरस्कार प्रदान किए हैं। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पूछा जाएगा ये क्वेश्चन, आपको याद रखना है। मार्च 2024 में संगीत कलानिधि पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया है? देखिए, 2024 के सभी पुरस्कार बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इस, इस टॉपिक से क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा बनते हैं, तो आपको याद रखना है। और दोस्तों, वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करके जाइए और वीडियो को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो देखिए, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी, टी एम कृष्णा को मार्च 2024 में संगीत कलानिधि पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है। देखिए, साल 2024 के संगीत कलानिधि पुरस्कार से प्रसिद्ध कर्नाटक संगीतकार टी एम कृष्णा को सम्मानित किया गया है। ये पुरस्कार संगीत के क्षेत्र में उनके असाधारण योगदान के लिए दिया गया। चेन्नई में संगीत एकेडमी द्वारा दिया जाने वाला ये पुरस्कार कर्नाटक संगीत के संगीत के लिए ऑस्कर माना जाता है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आपको याद रखना है। संगीत कलानिधि पुरस्कार जो बार-बार एग्जाम में पूछा जाता है। पांचवें राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव 2024 में प्रथम पुरस्कार किसने जीता है? तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा डी, यतिन भास्कर दुग्गल ने राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव 2024 में प्रथम पुरस्कार जीता है। देखिए, राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव 2024, इसमें प्रथम पुरस्कार मिला है यतिन भास्कर दुग्गल जो हरियाणा से हैं उनको। दूसरा पुरस्कार मिला है वैष्णा पिचाई जो तमिलनाडु से हैं उनको, और तीसरा पुरस्कार मिला है कनिष्का शर्मा को जो राजस्थान से हैं। ये तीनों ही आपको याद रखने हैं क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पूछ लिया जाता है राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव।
केपी नाबियार पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये भी। करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा ए, एस सोमनाथ को केपी नाम्बियार पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है। देखिए, एस सोमनाथ इसरो के वर्तमान अध्यक्ष हैं। यह पुरस्कार प्रौद्योगिकी में उत्कृष्टता के प्रतीक के रूप में देखा जाता है। ये पुरस्कार उन लोगों या समूहों को दिया जाता है जिन्होंने मानवता के लिए प्रौद्योगिकी को आगे बढ़ाने में महत्वपूर्ण योगदान दिया है। इसलिए किसे दिया गया है? एस सोमनाथ को, जो इसरो के वर्तमान अध्यक्ष है। खसरा और रुबेला चैंपियन पुरस्कार 2024 से किस देश को सम्मानित किया गया है? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखिए दोस्तों, जितने भी क्वेश्चन मैं आपके लिए लेकर आई हूँ सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट है और आप आपके आपके आप जितने भी अपकमिंग एग्जाम्स होंगे उसमें आप देखना ये क्वेश्चंस जरूर पूछे जाएंगे, क्योंकि सभी क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए, खसरा और रुबेला चैंपियन पुरस्कार किसे दिया गया है? तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ए, भारत को खसरा और रुबेला चैंपियन पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है। देखिए, भारत को प्रतिष्ठित खसरा और रुबेला चैंपियन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। भारत को ये पुरस्कार इन बीमारियों से निपटने में इसके अनुकरणीय प्रयास के लिए दिया गया है। वॉशिंगटन डीसी स्थित अमेरिका रेड क्रॉस मुख्यालय में the measles and rubella partnership की ओर से भारत को सम्मानित किया गया है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है क्योंकि ये क्वेश्चन एग्जाम में जरूर पूछा जा सकता है। 96वें एकेडमी पुरस्कार यानी कि ऑस्कर पुरस्कार 2024 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसने जीता है? देखिए, ऑस्कर बहुत पूछा जाता है, जिसे हम एकेडमी पुरस्कार भी कहते हैं। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, किलियन मर्फी ने सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार जीता है। देखिए, 96वां ऑस्कर पुरस्कार देखें तो सर्वश्रेष्ठ अभिनेता कौन है? किलियन मर्फी। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री हैं एम्मा स्टोन, जिन्हें पुअर थिंग्स के लिए ये अवार्ड मिला है। इसके बाद सर्वश्रेष्ठ डायरेक्टर मिला है क्रिस्टोफर नोलन को ओपेनहाइमर के लिए, और सर्वश्रेष्ठ पिक्चर का अवार्ड मिला है ओपेनहाइमर को। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखिए, ये सभी आपको याद रख लेना चाहिए क्योंकि यहीं से आपके क्वेश्चन बनेंगे एग्जाम में, तो इसलिए इसको ज़रूर याद रखिए। महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया है? तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा सी, डॉक्टर प्रदीप महाजन को महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है। देखिए, डॉक्टर प्रदीप महाजन को साल 2024 का महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार मिला है। ये पुरस्कार पुनर्योजी चिकित्सा में उनके अग्रणी काम के लिए दिया गया है। इस काम में वैश्विक स्वास्थ्य सेवा को सकारात्मक रूप से प्रभावित किया है, इसीलिए उन्हें ये अवार्ड दिया गया है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है।
सतहत्तरवें बाफ्टा अवार्ड 2024 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार किसने जीता है? देखिए बाफ्टा भी बहुत पूछा जाता है एग्जाम में। करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा सी, एम्मा स्टोन ने जीता है बाफ्टा अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार। देखिए यहाँ पर हम देखते हैं तो सतहत्तरवां सर्वश्रेष्ठ फिल्म किसे मिली है बाफ्टा में, तो ओपेनहाइमर को सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड मिला है। इसके बाद सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री रही हैं एम्मा स्टोन और सर्वश्रेष्ठ अभिनेता रहे हैं सीलियन मर्फी। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बाफ्टा अवार्ड्स भी पूछे जाते हैं 2024, तो ये आपको ज़रूर से याद रखना है क्योंकि इस साल ये क्वेश्चन ज़रूर पूछे जाएंगे। मार्च 2024 में चमेली देवी जैन पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है। करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा सी, ए दो, मतलब दोनों ए और बी, मतलब ग्रीष्मा कुठार और रितिका चोपड़ा, इन दोनों को ही चमेली देवी जैन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। देखिए वर्ष की उत्कृष्ट महिला मीडिया पर्सन के लिए चमेली देवी जैन पुरस्कार 2024 स्वतंत्र पत्रकार ग्रीष्मा कुठार और इंडियन एक्सप्रेस की रितिका चोपड़ा को संयुक्त रूप से दिया गया है। तो ये दोनों के नाम आपको बहुत अच्छे से याद रखने हैं क्योंकि एग्जाम में ये जरूर पूछे जाएंगे। प्रतिष्ठित महाराष्ट्र गौरव पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया है? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा doctor Uma Rele. A option बिल्कुल सही है, डॉक्टर उमा रेले, जिन्हें महाराष्ट्र गौरव पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है। देखिए मुंबई में नालंदा नृत्य कला महाविद्यालय की प्रतिष्ठित प्राचार्य डॉक्टर उमा रेले को प्रतिष्ठित महाराष्ट्र गौरव पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। ये सम्मान उन्हें भारतीय शास्त्रीय नृत्य, विशेष रूप से भारतनाट्यम के क्षेत्र में उनके अमूल्य योगदान के लिए प्रदान किया गया है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट नाम है डॉक्टर उमा रेले, आपको ज़रूर से याद रखना है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किसे ग्रीन चैंपियन अवार्ड 2024 से सम्मानित किया है? एक और most important question, correct option हो जाएगा सी, पंक्ति पांडे को ग्रीन चैंपियन अवार्ड 2024 से सम्मानित किया गया है। देखिए वैज्ञानिक पंक्ति पांडे को टिकाऊ जीवन और पर्यावरण संरक्षण की दिशा में उनके निरंतर प्रयासों के लिए ग्रीन चैंपियन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। 2024 में कितने लोगों को देश के सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न से सम्मानित किया गया? तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ए, पांच लोगों को 2024 में सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न से सम्मानित किया गया। देखिए पांच लोग कौन-कौन से हैं? तो पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह, जिन्हें मरणोपरांत दिया गया। इसके बाद पूर्ण प्रधानमंत्री पीवी नरसिम्हा राव, इन्हें भी मरणोपरांत। वैज्ञानिक एम एस स्वामीनाथन, इन्हें भी मरणोपरांत। ये भारत में हरित क्रांति के जनक हैं। इसके बाद देखिए कर्पूरी ठाकुर बिहार राज्य के मुख्यमंत्री, इन्हें भी मरणोपरांत भारत रत्न दिया गया। देखिए और है लाल कृष्ण आडवाणी, ये सातवें उप प्रधानमंत्री रहे हैं। तो ये पांचों ही नाम आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है आपके एग्जाम के लिए, क्योंकि इनमें से कोई भी नाम आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। अब देखिए बात हो रही है भारत रत्न की, तो भारत का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है ये। भारत रत्न की स्थापना 1954 में की गई थी और जो इसके प्राप्तकर्ता हैं उनको राष्ट्रपति द्वारा हस्ताक्षरित एक सनद या प्रमाण पत्र और एक पीपल के पत्ते के आकार का पदक मिलता है। इतना आपको याद रखना है भारत रत्न के बारे में। पिछहत्तरवें गणतंत्र दिवस परेड में किस मंत्रालय की झांकी को सर्वश्रेष्ठ झांकी का पुरस्कार मिला है? तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ए, संस्कृति मंत्रालय की झांकी को सर्वश्रेष्ठ झांकी का पुरस्कार मिला है। देखिए संस्कृति मंत्रालय की झांकी भारत लोकतंत्र की जननी थीम पर आधारित थी। राज्यों में सर्वश्रेष्ठ झांकी का पुरस्कार ओडिशा राज्य को मिला है। ओडिशा राज्य की झांकी की थीम थी विकसित भारत में महिला सशक्तिकरण। तो आपको याद रखना है कि संस्कृति मंत्रालय की झांकी और राज्यों में उड़ीसा राज्य की झांकी को प्रथम अवार्ड मिला है। वर्ष 2024 में कुल कितने लोगों को पद्म पुरस्कार दिए गए हैं? तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन इसका हो जाएगा डी, 132 लोगों को 2024 में पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। देखिए भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने 2024 के लिए 132 पद्म पुरस्कारों के लिए मंजूरी दी है, जिनमें पद्म विभूषण 5 हैं, पद्म भूषण 17 हैं और पद्मश्री 110 हैं। ये आपको बहुत अच्छे से याद रखना है क्योंकि यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन एग्जाम में बनते हैं। 69वां फिल्म फेयर पुरस्कार 2024 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसने जीता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट फिल्म फेयर 2024 किसने जीता है सर्वश्रेष्ठ अभिनेता? तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा बी, रणबीर कपूर ने एनिमल मूवी के लिए ये अवार्ड जीता है। देखिए बात हो रही है फिल्म फेयर की, तो सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अभिनेत्री का पुरस्कार किसे मिला है? तो आलिया भट्ट को रॉकी और रानी की प्रेम कहानी इस मूवी के लिए आलिया भट्ट को सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार मिला है। इसके बाद सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का पुरस्कार विधु विनोद चोपड़ा को ट्वेल्थ फेल के लिए मिला है। फिर सर्वश्रेष्ठ फिल्म जो लोकप्रिय कैटेगरी में है तो ट्वेल्थ फेल को ये दिया गया है। इसके बाद इसका आयोजन कब हुआ था? तो 27-28 जनवरी जनवरी 2024 को गांधीनगर गुजरात में इसका आयोजन किया गया था। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको ये सभी याद रखना है क्योंकि इन्हीं में से कुछ ना कुछ एग्जाम में पूछ लिया जाएगा। 2024 में कितने लोगों को पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बार बार रिपीट होता है ऐसे क्वेश्चन, तो इसलिए आपको बहुत अच्छे से याद रखना है। करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा सी, पांच लोगों को पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है 2024 में। कौन है ये पांच लोग? तो सुश्री वैजयंती माला बाली, जिन्हें कला के क्षेत्र में और किस राज्य से हैं? तमिलनाडु से।
श्री कोनिडेला चिरंजीवी जो कला के क्षेत्र से हैं और कहाँ से हैं? आंध्र प्रदेश। श्री एम वेंकैया नायडू जो पूर्व राष्ट्रपति रहे हैं, सार्वजनिक मामलों से जुड़े हुए हैं और आंध्र प्रदेश से संबंधित हैं। इसके बाद श्री बिंदेश्वर पाठक, इन्हें मरणोपरांत मिला है। सुलभ शौचालय संस्थान की स्थापना इनके द्वारा ही की गई है। एक सामाजिक कार्यकर्ता रहे हैं ये और बिहार से बिलोंग करते थे। और नेक्स्ट देखिए सुश्री पद्म सुब्रमण्यम, ये कला के क्षेत्र से संबंधित हैं और तमिलनाडु से। इन पांच लोगों को दिया गया है Padma Vibhushan. Most important name है, आपको पांचों के नाम अच्छे से याद रखना है। गणतंत्र दिवस 2024 वर्ष समारोह में कितने व्यक्तियों को वीरता के लिए राष्ट्रीय पदक से सम्मानित किया गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा सी, दो लोगों को वीरता के लिए राष्ट्रीय पदक से सम्मानित किया गया। देखिए गणतंत्र दिवस 2024 के अवसर पर पुलिस, अग्निशमन सेवा, होमगार्ड, नागरिक सेवा और सुधार सेवाओं के कुल 1132 कर्मियों के लिए वीरता और सेवा पदक की घोषणा की गई। इन पुरस्कारों को चार चरणों में वर्गीकृत किया गया। वीरता के लिए राष्ट्रपति पदक दो लोगों को दिया गया, एक स्वर्गीय सांवलाराम विश्नोई और एक स्वर्गीय शिशुपाल सिंह। इन दो लोगों को वीरता के लिए दिया गया। और देखिए वीरता के लिए बाकी पदक 275 दिए गए हैं। इसके बाद विशिष्ट सेवा के लिए राष्ट्रीय पदक 102 दिए गए हैं और सराहनीय सेवा के लिए पदक सात सौ तिरपन दिए गए हैं। तो ये आपको बहुत अच्छे से याद रखना है क्योंकि इन्हीं में से क्वेश्चन एग्जाम में बनते हैं। छियासठवें ग्रैमी अवार्ड्स 2024 में बेस्ट ग्लोबल म्यूजिक एल्बम का अवार्ड किसने जीता? Most important question, Grammy award भी एग्जाम में पूछा जाता है। करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा बी, दिस मोमेंट ने ये अवार्ड जीता है, बेस्ट ग्लोबल म्यूजिक एल्बम। देखिए दिग्गज भारतीय संगीतकार शंकर महादेवन और जाकिर हुसैन ने अपने एल्बम दिस मोमेंट के लिए best global music, music album श्रेणी में ग्रैमी अवार्ड जीता, जो फ्यूजन बैंड शक्ति का एल्बम है। सॉन्ग ऑफ द ईयर का पुरस्कार what was I made for को मिला है। ग्रैमी अवार्ड को देखिए आयोजन कब हुआ है, तो 4 फरवरी 2024 को इसका आयोजन हुआ था। आयोजन स्थल क्या था? लॉस एंजलिस यूएसए में ये आयोजन किया गया था और ये दिस मोमेंट को ये जो अवार्ड है दिया गया है। वर्ष 2024 में कितने लोगों को कीर्ति चक्र प्रदान किया गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट वीरता वाले पुरस्कार पूछे जाते हैं। कीर्ति चक्र किसको प्रदान किया गया है, कितने लोगों को? तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा बी, छह लोगों को कीर्ति चक्र से सम्मानित किया गया है। देखिए वर्ष 2024 में 6 कीर्ति चक्र, 16 शौर्य चक्र सहित 80 वीरता पुरस्कार प्रदान किए गए हैं। कीर्ति चक्र विजेता कौन है? तो कैप्टन अंशुमान सिंह, हवलदार अब्दुल माजिद, सिपाही पवन कुमार, मेजर दीपेंद्र विक्रम बंसल, मेजर दिग्विजय सिंह रावत, हवलदार पवन कुमार, इन छह लोगों को कीर्ति चक्र से सम्मानित किया गया है। ये छह के छह नाम मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप सभी के नाम बहुत अच्छे से देखकर ही एग्जाम में जाना।
सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2024 किसे प्रदान किया गया है? तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा B, 60 parachute field hospital Uttar Pradesh को सुभाष चंद्र बोस आपदा पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है। देखिए 60 पैराशूट फील्ड हॉस्पिटल उत्तर प्रदेश की स्थापना 1942 में हुई थी। यहाँ भारतीय सशस्त्र बलों का एकमात्र हवाई चिकित्सा प्रतिष्ठान है। ये पुरस्कार केंद्र सरकार द्वारा आपदा प्रबंधन में उत्कृष्ट कार्य के लिए दिया जाता है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट ये सारे फैक्ट इसके बारे में आपको ये जरूर से याद रखने हैं। चौथे विंग्स इंडिया 2024 में सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे का पुरस्कार किसने जीता है? तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा सी, मतलब ए और बी दोनों। बेंगलुरु हवाई अड्डा जिसे कैंपागोड़ा हवाई अड्डा कहते हैं और इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, इन दोनों ने इस पुरस्कार को जीता है। देखिए ये पुरस्कार केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया द्वारा प्रदान किए गए। पुरस्कार समारोह का आयोजन 18 से 21 जनवरी 2024 हैदराबाद तेलंगाना में किया गया था। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको ये याद रखना है। उत्तर प्रदेश गौरव सम्मान 2024 से किसे सम्मानित किया गया है? तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा सी, ए और बी दोनों। देखिए डॉक्टर रितु करिधल और नवीन तिवारी, इन दोनों को ही उत्तर प्रदेश गौरव सम्मान 2024 से सम्मानित किया गया है। रितु करिधल श्रीवास्तव एक भारतीय वैज्ञानिक और एरोस्पेस इंजीनियर हैं जो भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो में कार्यरत हैं, और नवीन तिवारी एक भारतीय उद्यमी और इनमोबी के संस्थापक और सीईओ हैं। तो ये दोनों का ही नाम आपको बहुत अच्छे से याद रखना है। उत्कृष्ट उपलब्धि के लिए इंडियन ऑफ द ईयर 2023 से किसे सम्मानित किया गया? Most important question, correct option हो जाएगा ए, इसरो को दिया गया है Indian of the year 2023 award. देखिए ISRO Indian space research organisation, मुख्यालय कहाँ पर है? बेंगलुरु में है। इसके संस्थापक हैं विक्रम साराभाई। स्थापना कब हुई थी इसकी? तो 15 अगस्त 1969 को इसकी स्थापना हुई थी। इसके वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो एस सोमनाथ इसके वर्तमान अध्यक्ष हैं। कितने लोकसभा सांसदों को संसद र, संसद रत्न पुरस्कार 2024 प्रदान किए गए हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये भी। करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा बी, पांच सांसदों को संसद रत्न पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है। देखिए संसद रत्न सम्मान पुरस्कार, इस पुरस्कार से वैसे सांसदों को सम्मानित किया जाता है जिनका काम संसद में सबसे अच्छा होता है। 17 फरवरी 2024 को राजधानी दिल्ली में एक समारोह में ये पुरस्कार दिए गए। किस किस को मिले हैं? देखिए पांच लोगों को, तो सुकांत मजुमदार जो भाजपा से हैं, श्रीकांत एका एकनाथ शिंदे जो शिवसेना से हैं, सुधीर गुप्ता जो भाजपा से हैं, राम सिंह कोले जो एनसीपी से हैं और कुलदीप राय शर्मा जो कांग्रेस से हैं। इन पांच लोगों को इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है।
इक्यासीवें गोल्डन ग्लोब अवार्ड 2024 में किस फिल्म को सर्वश्रेष्ठ पिक्चर ड्रामा का पुरस्कार दिया गया है? तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा बी, ओपेनहाइमर को ये अवार्ड दिया गया है। देखिए बात हो रही है यहाँ पर सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार इसमें किसको मिला है ये भी पूछा जाता है और सर्वश्रेष्ठ अभिनेता भी पूछा जाता है, तो आपको दोनों ही याद रखना है। अभिनेत्री किसको मिला है तो Lily Gladstone, Killers of the Flower Moon के लिए ये अवार्ड लिली ग्लैडस्टोन को मिला है सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का। और इसके बाद सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार सीलियन मर्फी को ओपेनहाइमर के लिए दिया गया है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, फिल्म पूछा जाए तो आपको ओपेनहाइमर याद रखना है। Under water photographer of the year 2024 का पुरस्कार किसे मिला? Most important question, correct option यहाँ पर हो जाएगा सी, एलेक्स डॉसन को under water photographer of the year 2024 का पुरस्कार दिया गया है। देखिए स्वीडिश फोटोग्राफर एलेक्स डॉसन को उनकी छवि वेल बोन्स के लिए under photographer under water photographer of the year 2024 के रूप में सम्मानित या नामित किया गया है। फोटो में ग्रीनलैंड की बर्फ की चादर के नीचे एक गोताखोर को मिंक व्हेल के कंकाल की खोज करते हुए दिखाया गया है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये वेल बोन, जिसके लिए उन्हें under water photographer of the year का अवार्ड दिया गया है। एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर इसका हो जाएगा सी, बी आर कंबोज को एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए professor B R Kamboj Chaudhary Charan Singh Haryana कृषि विश्वविद्यालय के कुलपति हैं। अवार्ड कृषि विज्ञान के क्षेत्र में वैज्ञानिक और विस्तार विशेषज्ञ के रूप में उनके योगदान के लिए दिया गया है। कर्नाटक के राज्यपाल थावरचंद्र गहलोत ने उन्हें इस पुरस्कार से सम्मानित किया है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको ये याद रखना है। हिंदी भाषा के लिए साहित्य अकेडमी पुरस्कार 2023 के विजेता कौन है? मोस्ट इंपॉर्टेंट साहित्य अकेडमी पुरस्कार पूछा जाता है। करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ए, संजीव जी को साहित्य अकेडमी पुरस्कार 2023 दिया गया है। देखिए संजीव जी को ये अवार्ड उनके उपन्यास मुझे पहचानो के लिए मिला है। अब बात करते हैं साहित्य अकेडमी की, तो इसकी स्थापना हुई है 12 मार्च 1954 को। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है। इसके वर्तमान अध्यक्ष हैं माधव कौशिक और इसके वर्तमान सचिव हैं के श्रीनिवास राव। इनका नाम आपको याद रखना है क्योंकि यहीं से क्वेश्चन एग्जाम में बनते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट है सारे फैक्ट्स। बुकर पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया? देखिए बुकर और इंटरनेशनल बुकर पुरस्कार दोनों ही एग्जाम में बहुत पूछे जाते हैं, आपको याद रखना है। करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा सी, पॉल लिंच को बुकर पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है। देखिए, आयरलैंड के लेखक पॉल लिंच को लंदन में उनके उपन्यास प्रॉफिट सॉन्ग के लिए ये पुरस्कार मिला है। बुकर पुरस्कार एक साहित्यिक पुरस्कार है जो हर साल यूके या आयरलैंड में पब्लिश हुए सर्वश्रेष्ठ उपन्यास के लिए दिया जाता है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पॉल लिंच का नाम आपको याद रखना है। नोबेल शांति पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया? ये क्वेश्चन भी बहुत पूछा जाता है। करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा डी, नरगिस मोहम्मदी, जो ईरान से हैं, इन्हें नोबेल शांति पुरस्कार 2023 के लिए सम्मानित किया गया है। देखिए क्यों दिया गया है इन्हें, तो ईरान में महिलाओं के उत्पीड़न के खिलाफ उनकी लड़ाई और मानव अधिकार और स्वतंत्रता को बढ़ावा देने के लिए इन्हें इस, इससे सम्मानित किया गया है इस अवार्ड से। कौन प्रदान करता है ये अवार्ड? तो नॉर्वे की संसद स्टॉर्टिंग द्वारा चुनी गई पांच सदस्यीय समिति इस अवार्ड को प्रदान करती है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको ये जरूर से याद रखना है। अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2023 किसने जीता? तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा सी, क्लॉडिया गोल्डिन, जो अमेरिका से हैं, इन्होंने अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार जीता है। देखिए, हार्वर्ड विश्वविद्यालय की प्रोफेसर क्लॉडिया गोल्डिन को श्रम बाजार में स्त्री पुरुष के बीच भेदभाव संबंधी समझ को बेहतर बनाने के लिए अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार देने की घोषणा की गई। अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार प्रदान करता कौन है? तो the Royal Swedish Academy of Science Sweden के द्वारा ये अवार्ड प्रदान किया जाता है। देखिए, ये जरूर से याद रखिए कि कौन देता है अवार्ड, कहाँ से आता है, क्योंकि ये क्वेश्चन एग्जाम में जरूर बनता है कि कौन सी संस्था अवार्ड देती है। Dada Saheb Phalke life time achievement award 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा बी, वहीदा रहमान को Dada Saheb Phalke life time achievement award से सम्मानित किया गया है। देखिए, लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से सम्मानित और प्रसारण मंत्रालय द्वारा वहीदा रहमान तिरपनवे दादा साहेब फाल्के अवार्ड इन्हें मिला है। ये पुरस्कार इन्हें वर्ष 2021 के लिए दिया गया है। घोषणा अभी हुई है, लेकिन ये अवार्ड किस किस वर्ष के लिए दिया गया है? तो 2021 के लिए ये दिया गया है। 2023 में प्रतिष्ठित लोकमान्य तिलक पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? Most important question. Correct option यहाँ पर हो जाएगा बी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को लोकमान्य तिलक पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। देखिए, लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार तिलक स्मारक मंदिर ट्रस्ट हिंद स्वराज संघ द्वारा प्रदान किया जाने वाला एक राष्ट्रीय पुरस्कार है। ये किस क्षेत्र में दिया जाता है? ये पुरस्कार उन लोगों को दिया जाता है जिन्होंने राष्ट्र की प्रगति और विकास के लिए काम किया है। तो इसलिए लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार किसे मिला है? नरेंद्र मोदी जी को इससे सम्मानित किया गया है। साहित्य में नोबेल पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा बी, जॉन फॉसे जो नॉर्वे से हैं, इन्हें साहित्य में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। देखिए इन्हें क्यों मिला है ये पुरस्कार? उनके अभिनव नाटक और गद्य साहित्य के लिए प्रदान किया गया, जो अनकही भावनाओं को आवाज देते हैं। साहित्य में नोबेल पुरस्कार कौन प्रदान करता है? तो Royal Swedish Academy Scott Stockholm Sweden से ये अवार्ड जारी किया जाता है और यही संस्था है जो अवार्ड प्रदान करती है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। 2023 में उपन्यास टाइम शेल्टर के लिए अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार किस, किसने जीता? देखिए बुकर और इंटरनेशनल बुकर दोनों ही बहुत पूछे जाते हैं, तो आपको याद रखना है। करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ए, जॉर्जी गोस्पोडिनोव ने जीता है अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार। देखिए वर्ष 2023 के लिए अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार पाने वाले जॉर्जी गोस्पोदिनोव प्रथम बुल्गारिया, बुल्गारियाई लेखक बन गए हैं। उन्हें ये पुरस्कार टाइम शेल्टर के लिए दिया गया है, जिसका अंग्रेजी अनुवाद एंजेला रोडेल ने किया था। तो ये सारे फैक्ट आपको याद रखने हैं इंटरनेशनल बुकर पुरस्कार के लिए, क्योंकि ये एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। पुलित्जर पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा सी, उपयुक्त दोनों, यानी कि बारबरा किंगसोल्वर और हर्नान डियाज, इन दोनों को ही पुलित्जर पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है। देखिए बारबोरा किंगसोल्वर महिला ने डैमन कॉपरहेड उपन्यास के लिए ये पुरस्कार जीता है और हर्नान डियाज पुरुष ने ट्रस्ट उपन्यास के लिए ये पुरस्कार जीता है। तो एक महिला वर्ग में जीती है, एक पुरुष वर्ग में जीते हैं, आपको ये याद रखना है। और दोनों के कौन-कौन से उपन्यास हैं इसका नाम भी याद रखना है। एविएशन वीक लॉरेट्स अवार्ड 2024 से किसे सम्मानित किया गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट ये भी करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ए, इसरो को एविएशन वीक लॉरेट्स अवार्ड से सम्मानित किया गया है। देखिए भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान इसरो को चंद्रयान 3 मिशन में उल्लेखनीय उपलब्धि के लिए एविएशन वीक लॉरेट्स अवार्ड मिला है। इसरो की ओर से यह पुरस्कार अमेरिका में भारतीय दूतावास में उप राजदूत श्रीप्रिया रंगनाथन ने स्वीकार किया। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट अवार्ड है जो हमारे इसरो को मिला है, इसलिए आपको ये जरूर से याद रखना है। 2024 में किस एकमात्र विदेशी को पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्योंकि एकमात्र विदेशी हैं, तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ए, यंग लियू जो ताइवान से हैं, इन्हें पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। देखिए भारत सरकार ने मल्टीनेशनल इलेक्ट्रॉनिक्स कंपनी फॉक्सकॉन के चेयरमैन यंग लियू को पद्म भूषण 2024 से सम्मानित किया है।
रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह द्वारा outstanding woman of the year award 2023 पुरस्कार से किसे सम्मानित किया है? तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा बी, डॉक्टर बीना मोदी को out outstanding woman of the year award से सम्मानित किया गया है। ये आपको याद रखना है डॉक्टर बीना मोदी का नाम। वर्तमान में डॉक्टर बीना मोदी मोदी एंटरप्राइजेस के मोदी ग्रुप की चेयरपर्सन हैं। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये नाम, आपको जरूर से याद रखना है। असम के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार असम वैभव सम्मान 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट, तो करेक्ट ऑप्शन देखिए यहाँ पर हो जाएगा ए, रंजन गोगोई को असम वैभव सम्मान 2023 से सम्मानित किया गया है। देखिए पूर्व मुख्य न्यायाधीश रंजन गोगोई भारत के छियालीसवें सीजेआई यानी कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया और पूर्वोत्तर से यहाँ पद संभालने वाले पहले न्यायाधीश थे और इन्हें ही इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट नाम है, आपको जरूर से याद रखना है। Salt and salt and pepper नामक पुस्तक के लिए छठवां रविंद्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार किस लेखिका ने जीता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखिए ये करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ए, सुकृता पॉल कुमार के द्वारा ये पुरस्कार जीता गया है। देखिए प्रसिद्ध रविन्द्रनाथ टैगोर साहित्यिक पुरस्कार ने कवि आलोचक सुचित्रा पॉल कुमार को उनकी पुस्तक salt and pepper selected poems के लिए ये अवार्ड दिया है। ये प्रतिष्ठित पुरस्कार विश्व शांति, साहित्य, कला, शिक्षा और मानव अधिकार को बढ़ावा देने वाले दुनिया भर के उत्कृष्ट साहित्यिक कार्यों को मान्यता देता है। इस पुरस्कार में देखिए 5000 अमेरिकी डॉलर का नगद पुरस्कार, एक टैगोर जी की प्रतिमा और साहित्य में उनके महत्वपूर्ण योगदान को स्वीकार करते हुए एक प्रमाण पत्र दिया जाता है। तो ये इतना आपको याद रखना है कि इसमें क्या-क्या चीज़ें मिलती हैं पुरस्कारकर्ता को, जो पुरस्कार प्राप्तकर्ता को, क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये भी एग्जाम में पूछ लिया जाता है। तो किसे मिला है रविन्द्रनाथ टैगोर साहित्यिक पुरस्कार? सुकृता पॉल कुमार, आपको ये याद रखना है। अब बारी है लास्ट क्वेश्चन की, केरल में शंकर स्मृति पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया है? तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा सी, पुजारी ईश्वरी प्रसाद नंबूदरी को शंकर स्मृति पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है। देखिए उत्तराखंड में विश्व प्रसिद्ध बद्रीनाथ धाम के मुख्य पुजारी पुजारी ईश्वरी प्रसाद नंबूदरी को केरल में शंकर स्मृति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। शंकर स्मृति पुरस्कार अध्यात्म, कला, सेवा में उत्कृष्ट योगदान के लिए दिया जाता है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है शंकर स्मृति पुरस्कार, आपको याद रखना है क्योंकि एग्जाम में ये भी पूछा गया क्वेश्चन है, बार-बार पूछते हैं, इसलिए आपको ये याद रखना है। यहीं पर दोस्तों हमारे 50 क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए हैं। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक एंड शेयर जरूर कर दीजिएगा। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा। इस वीडियो का पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, लिंक कमेंट में दिया हुआ है, तो टेलीग्राम चैनल को भी जरूर ज्वाइन कर लीजिए। आज के लिए बस इतना ही, अब आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।